नमस्कार साथियों, CBVikal iTi गुरु में आप सभी का स्वागत है। bihar ITI एडमिशन 2024 है। कब iTi एडमिशन का फॉर्म आएगा, एंट्रेंस Exam कैसे होगा, कैसे तैयारी करनी है, क्या योग्यता है, क्या फीस है, सब कुछ दोस्तों ए टू जेड आपको इस वीडियो में जानकारी मिलने वाली है। तो चलिए शुरुआत करते हैं और समझते हैं कि bihar ITI एडमिशन की प्रोसेस क्या है, किस प्रकार से जो है आप गवर्नमेंट कॉलेज पा सकते हैं, क्या उसकी क्राइटेरिया है, समझते हैं बारीकी से। दोस्तों सबसे पहले आपके मन में यही हुआ कि जो है बिहार ITI एडमिशन फॉर्म कब तक आ जाएगा, तो आपको मैं एक संभावित तिथि बता दूंगा पिछले कई सालों का एक्सपीरियंस के आधार पे। वैसी डेट के आसपास दोस्तों पक्का है कि उसी डेट के आसपास आपका iTi एडमिशन का फॉर्म आ जाएगा। उससे पहले कुछ और प्रोसेस है bihar ITI एडमिशन में, तो उसको पहले समझ लेते हैं, फिर मैं आपको लास्ट में भी बता देता हूँ कि कब तक जो है आपका iTi का फॉर्म आ जाएगा। दोस्तों सबसे पहले बात करते हैं कि बिहार जो बिहार में जो iTi में एडमिशन होता है उसमें एंट्रेंस Exam के आधार पे होता है। बाकी जैसे अन्य स्टेट है, जैसे UP हो गया, उत्तराखंड हो गया, हिमाचल प्रदेश हो गया, राजस्थान हो गया, मध्य प्रदेश, झारखंड, यहाँ पे हाई स्कूल के मेरिट के आधार पे जो है iTi में एडमिशन होता है। लेकिन बिहार में सबसे पहले एंट्रेंस Exam होता है, ठीक है। इसके बाद जो है एंट्रेंस Exam जो भी आपको उसमें नंबर मिलता है उस नंबर के आधार पे जो भी आपको नंबर मिलेगा उसके आधार पे आपका मेरिट बनेगा। फिर जो है आपका एक लिस्ट जारी होगी, उसमें आपका नाम आएगा, फिर इसके बाद जो आपका एडमिशन होगा। ये इसमें प्रोसेस होता है। अब दोस्तों यहाँ पे समझने बात ये है कि इसमें जो आपका योग्यता मांगा जाता है वो योग्यता कितनी होनी चाहिए। तो अगर योग्यता की बात करें तो उसमें टेंथ पास जो है आपके पास योग्यता होनी चाहिए, ठीक है। तो इसमें देखिए आठवीं पास भी मांगते हैं, आठवीं पास जैसे वेल्डर ट्रेड है, ठीक है, कारपेंटर है, वायरमैन है, ये जो ट्रेड होते हैं ये आठवीं पास योग्यता मांगता है, लेकिन इसमें आपको एंट्रेंस Exam फिर भी देना पड़ता है। अब दोस्तों यहाँ पे बात होगी योग्यता, अगर आप जो है हाई स्कूल के बाद जो है इंटर वगैरह किए हैं, ग्रेजुएशन किए हैं, तब भी जो है आपको एंट्रेंस Exam पास करना होगा और उसमें कोई जो छूट वगैरह नहीं मिलती कि आपने अगर इंटर कर रखा है या फिर कुछ और कर रखा है आगे डिग्री, तो उसमें जो है कोई बेनिफिट नहीं मिलता है, आपको एंट्रेंस Exam देना पड़ेगा। जो भी एंट्रेंस Exam में नंबर आएगा उसके आधार पर आपका मेरिट बनेगा, फिर इसके बाद जो आपका iTi में एडमिशन होगा। इसके बाद दोस्तों बात करते हैं उम्र की, तो उम्र में जो है जो मिनिमम आपका एज होना चाहिए वो जो है आपका एज में बात करें तो पंद्रह प्लस होना चाहिए, ठीक है। इसके बाद जो है आपका अगर अट्ठारह साल के हो गए हैं, बीस साल के हो, पच्चीस साल के हो गए, तीस साल के हो गए हैं, तब भी जो है आप अप्लाई कर सकते हैं, एंट्रेंस Exam दे सकते हैं, ठीक है। और उसके बाद जो है आप अपना iTi में एडमिशन भी करा सकते हैं। दोस्तों जो फॉर्म भरने की क्राइटेरिया होती है उसमें जो है फ़ीस की बात कर लेते हैं, तो फीस में सामान्य और ओबीसी के लिए सात सौ पचास रुपये लगते हैं और अनुसूचित जाति और अनुसूचित जनजाति के लिए सौ रुपया यहाँ पे शुल्क निर्धारित किया गया है। ये शुल्क दोस्तों बता रहा हूँ दो हज़ार तेईस के अकॉर्डिंग दो हज़ार चौबीस में हो सकता है कि जो है बढ़ भी सकता है, ठीक है, या घट भी सकता है, कुछ भी हो सकता है। तो जब फॉर्म आएगा आपको मिल आंकड़ा मिल जाएगा। फिलहाल जो है आपको ये डाटा जो है ध्यान में रखना है, यही जो है फीस पिछले कई सालों से लग रहा है।
अब दोस्तों बात करते हैं एंट्रेंस Exam की। एंट्रेंस Exam जो आपका होगा प्रवेश परीक्षा, उसमें जो है डेढ़ सौ क्वेश्चन पूछे जाएंगे। एक क्वेश्चन दो नंबर का होगा, तीन सौ नंबर का होगा, ठीक है। अब यहाँ पे देखिए तीन सौ नंबर में जितना भी आपका नंबर आएगा उसके आधार पे आपकी मेरिट तैयार होगी और फिर आपको उस जो है iTi में एडमिशन होगा। इसमें सवाल दोस्तों ये होता है कि जो भी आ, में परसेंटेज आता है, जो भी आपका नंबर आएगा उसमें ट्रेड के आधार पे होता है। जो भी आपका ट्रेड जैसे इलेक्ट्रीशियन, फिटर, टर्नर, मशीनिस्ट जो आप लेना चाहते हैं उस ट्रेड के आधार पे मेरिट तैयार होती है। थोड़ा सा मेरिट बनने का जो क्राइटेरिया होता है वो अलग होता है, क्योंकि कैटेगरी वाइज भी मेरिट बनती है। जैसे जनरल का अलग बनेगा, ओबीसी का अलग, एससी एसटी का अलग बनता है। फिर इसके बाद जो ट्रेड होते हैं उस ट्रेड के अकॉर्डिंग भी जो है नंबर अलग मिलता, मतलब कि जो मेरिट होता है वो अलग अलग बनता है। तो कई सारी प्रोसेस होती है मेरिट बनने का। फिलहाल जो है आपको एंट्रेंस Exam पे ध्यान रखना है, जितना ज़्यादा नंबर लेकर आएंगे उतना आपको ज़्यादा बेहतर जो है कॉलेज और बेहतर ट्रेड मिल जाएगा। अब दोस्तों बात करते हैं इसमें टाइमिंग की, तो टाइमिंग जो है दो घंटे पंद्रह मिनट का टाइमिंग आपको यहाँ पे मिलेगा। और यहाँ पे ध्यान रखना है कि जो है आपको इसी दो घंटे पंद्रह मिनट में तीन सौ जो है नंबर क्वेश्चन आएंगे, डेढ़ सौ क्वेश्चन आपको करना होगा। पेपर पैटर्न की दोस्तों अगर बात करें तो यहाँ पे सब्जेक्ट में देखिए, क्वेश्चन में देखिए, मार्क्स में देखिए, ठीक है। मैथ में जो है आपका पचास क्वेश्चन पूछा जाएगा, ठीक है। एक क्वेश्चन दो नंबर का होगा तो सौ नंबर आपको यहाँ पे मिलेंगे। इसके बाद साइंस से पचास क्वेश्चन और इसके बाद वो भी जो है एक क्वेश्चन दो नंबर का तो सौ नंबर यहाँ मिलेंगे। इसके बाद जीके, जीके में थोड़ा करंट अफेयर भी ऐड होता है तो इसको ध्यान रखेंगे। और इसके बाद जो है यहाँ पे पचास क्वेश्चन यहाँ से पूछा जाएगा। मैथ और साइंस अगर आप जो है हाई स्कूल का तैयार कर लेंगे तो आपका इसी में से कवर हो जाएगा। अगर जीके की बात करें, जीके में जो है आप लूसेंट का आता है, लूसेंट का अगर आप तैयार कर लेंगे जीके तो वहाँ से आपका जीके कंप्लीट हो जाएगा। थोड़ा सा करंट अफेयर वगैरह देख लेंगे तो आपका ये पूरा जो है अच्छे से तैयारी हो जाएगी और बढ़िया नंबर जो है आपका आ जाएगा। अब इसके बाद दोस्तों सबसे बड़ी बात यहाँ पे होती है कि तीन सौ नंबर का पेपर होगा उसमें और डेढ़ सौ क्वेश्चन होंगे। सबसे बड़ी बात कि निगेटिव मार्किंग नहीं होती, मतलब माइनस मार्किंग नहीं होगा। इसमें आपको फ़ायदा होगा, इन्हें डेढ़ सौ नंबर पूरा करके आइए, ठीक है। कोई भी क्वेश्चन छोड़िए मत, चाहे आए या ना आए, मतलब उस सिचुएशन में अगर आता है तो बहुत अच्छी बात है, नहीं आता तो फिर भी आप कुछ ना कुछ तुक्का मार के आइए, क्योंकि कुछ कटेगा नहीं, कुछ जाएगा नहीं, इसीलिए कुछ करके आइए, ठीक है, मतलब सारे क्वेश्चन करके आइए। अब दोस्तों बात करते हैं कि आपका जो है फॉर्म जो है वो कब तक आ जाएगा। तो फॉर्म की अगर बात करें तो मान के चलिए कि जैसे Result आता है, जैसे बोर्ड का, बिहार बोर्ड का Result आएगा उसके दस से पंद्रह दिन का समय लेता है। इसके बाद जो है आपकी iTi के फॉर्म भी रिलीज़ हो जाते हैं, आ जाते हैं। तो मान के चलिए कि जो है ये पंद्रह अप्रैल के आसपास, पंद्रह अप्रैल के आसपास जो है आपका iTi का फॉर्म आ जाएगा। जैसे आएगा आपको अपडेट किया जाएगा, आपको सूचित किया जाएगा और आप इसके बाद जो फॉर्म भर के अच्छी खासी तैयारी करके आप iTi कर सकते हैं सरकारी कॉलेज से। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching.